दोस्तों इस वीडियो में हम लोग पुरुषों से जुड़े कुछ अमेजिंग फैक्ट्स को जानेंगे जो कि मैक्सिमम आप लोगों ने खुद नोटिस किया होंगे दोस्तों पुरुष अपने जीवनकार का एक साल सिर्फ महिलाओं को देखने में गुजार देते हैं और कुछ लोग तो इससे भी जाना गुजारते होंगे दोस्तों किसी लड़की को प्रपोस करते समय लड़का भी उतना ही नर्वस होता है जितनी की एक लड़की होती है और आप लोगों मेंसे ऐसा किस-किस के साथ हुआ है मुझे कमेंट शेक्शन में जरू बताना दोस्तों एक लड़का अपनी गर्फरेंड या अपनी वाइफ के साथ लगवक साथ पसंट दीरे चलता है वही दूसरे लड़के के साथ चलने पर उनकी स्पीड बढ़ जाती है आप लोगों मेंसे कौन-कौन लड़के ऐसे हैं जो अपनी गर्फरेंड या अपनी वाइफ के साथ दीरे-दीरे चलने में इरिडेट होते है क्या आप लोगों में से कौन-कौन लड़की ऐसी है जिनके हस्बेंड साथ चलते-चलते बार-बार घोड़ी की तरह आगे बाग जाते है मुझे कमेंट शेक्शन में जरूर बताना फैक्ट नमबर फोर मतलब दोगुनी स्वेटिंग होती है फैक्ट नमबर फाइव पुर्षों द्वारा आई लव यू कहने के चांस महिलाओं से कहीं ज़्यादा होते है फैक्ट नमबर सिक्स यदि पुर्षों को साथ दिन के लिए कहीं बाहर जाना हो तो वो पांच दिन के हिसाब से कपड़े पैक करते है वहीं अगर महिलाओं को साथ दिन के लिए कहीं बाहर जाना हो तो वो 21 दिन के हिसाब से कपड़े पैक करते है है ना अजीब बात इस फैक्ट को तो मेरिड लोग बड़े अच्छे से जानते होंगे कि उनकी वाइफ कितने कपड़े लेके जाती है उम्र बढ़ने के साथ आदमी फैशनेबल कपड़ों की तुलना में रिलेक्सेबल कपड़े ज्यादा बहनना पसंद करते हैं फैक्ट नमबर एट ड्राइविंग के दारान पुरुष हर साल लेडीज की तुलना में एक्स्ट्रा तेल इसलिए बरबाद कर देते हैं क्योंकि उन्हें ज्यादा डिरेक्शन पूछना पसंद नहीं होता फैक्ट नमबर नाइविंग वैलेंटाइन डे पर सामान्ने पुरुष सिर्फ अपनी गर्फ्रेंट पर 154 डॉलर खर्च करते हैं मतलब ग्यारा हजार रुपए संथिंग खर्च करते हैं लेकिन वहीं अपनी पतनी पर केवल 136 डॉलर खर्च करते हैं मतलब सिर्फ 10,000 मत्चाना